ये गाइस क्यासे हो आप लोग तो आज हम लोग बनाने जा रहे हैं पनीर भुचिया उसके लिए मैंने लिए हैं डाइसो ग्राम पनीर इसको यहां से तोड़ा सा तोड़ लिया है और इसके बाद मैंने लिए हैं कुछ चीजे प्यास गाजर लैसुन शिम्ला मिर्च अद्रक और मिर्च इसमें से दो-तीन चीजे आप स्किप कर सकते हो लाइक गाजर आपकी चैप डालो चाहे न डालो कैप्सिकम भी आपके मूट के उपर है और यह लैसुन भी तो फटा-फट से बनाना शुरू करते हैं और आपको दिखाते हैं तो सबसे पहले हम लोग कड़ाई मे तेल डालेंगे और से गरम करेंगे और इसके बाद हम लोग डालेंगे इसमें जीरा तो पहले तेल को थोड़ा सा गरम होने देते हैं थोड़ा सा वेट करते हैं तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं दुआ निकल रहा है हमारा तेल हो गया गरम अब इसमें हम लोग डा अब तुरंक इसमें हम लुग डाल देंगे लैसुन, और ख्लेम को थोड़ा सा धीमा कर देंगे, लैसुन को थोड़ा भूंदने के बाद अब हम उसमें डाल देंगे प्यास, जियान रखेए कि अब प्यास को हम दुकों को गुल्डन बाउन नहीं करना है, बस इसे ट्रांस् तो प्यास का कलर चेंज हो गया है अब इस पर हम लोग डाल देंगे अपनी वेजीज अब मैंने पुरी सी मटर भी बॉयल कर ली थी तो थोड़ा सा मटर भी इसमें डाल देते हैं मटर दाक के लिए अप्समेल है आप चाहो तो डालो या मट डालो पोई रिक्कत नहींगे मेरा मंग का तुम आने डाल लिए अब इसमें अड़ कर देते हैं थोड़ा सा नमक अब इसमें अड़ करते हैं दो घरी मिल्च अब हलका सथ को ढखके पकाएंगे अब बारी आगे इसमें मसाले डालेंगी तो हम डालेंगे थोड़ा ताहूदी एक चमच थोड़ा तार बढ़ा लेंगे इसके बाद बन्या पाउडर्र अब करते हैं और इसके बाद बस दालेंगे हम लोग पावभाजी मसाला तो है मैंने इसमें और कुछ मैट नहीं किया है तो फॉड़ा पानी काया एड़ चल लिया है मतलब तबजी मतला या और कुपी जो कि हमने टमाटर एड नहीं किया रहा है थोड़ा सा पानी का एड़ कर लिया है अब इसमें एड़ करने जा रहा है थोड़ा सा बटर कि एक बार से चेक कर लेंगे हम लोग अच्छी तुजबू आ रही है बहुत बढ़िया थी मतले बुन गए हमारे और अब हम लोग आड़ करेंगे इसमें अपना पनीर अब इसको अच्छे से मिला देंगे हम लोग तो हमारी बुर्जी लगबग रेड़ी है अब इसमें एड़ कर देंगे हम थोड़ी सी धन्या और पाइनशे पनीर बुर्जी हमारी रेड़ी है पनीर बुर्जी हमारी रेड़ी है तो आप भी ट्राइ करके देखिए मनाईए इंज्वाइ कीजिए तिल दें टेक्यर बबाए अब्छार करे देंगे हमारी रेड़ी है अप सुना